ये है वन डॉलर Ice Titan ये है हंड्रेड डॉलर Ice Titan ये है ten thousand dollar ice titan और ये है वन अरे कहाँ है वन मिलियन ऑल राइट ये रहा, ये है one million dollar ice titan और ये तीन अनाड़ी और एक खिलाड़ी, इनके सामने चार डोर और चारों के पीछे अलग अलग Ice Titan और जिसको जो भी Ice Titan मिलेगा, वो Ice Titan की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो हमारे कंटेस्टेंट को खुश रखे। क्योंकि गाइस अगर वन डॉलर वाला Ice Titan मिलता है तो कुछ ऐसा सा होगा। और अगर वन मिलियन डॉलर वाला मिलता है तो भाई ऐसा हो रहा है। चलो फिर अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट तो देखो भाई, सबसे पहले तो आज मैं ही जा रहा हूँ। और इस बात में ना मैं किसी को आर्ग्यू करने का मौका नहीं दूँगा, ठीक है? मैं जा रहा हूँ। ऑल राइट गाइस कोई कुछ बोल नहीं रहा है, कोई कुछ बोल नहीं रहा है। ओके अरे यार, बात सुनो बात सुनो भाई। इतने आसानी से थोड़ी चले जाओगे। अरे अगर तुम चाहते हो कि सबसे पहले तुम जाओ तो मुझे एक प्रश्न का उत्तर दे दो बस कि आज ऐसा क्या है भाई जो तुम पहले जा रहे हो, मुझे नहीं भेज रहे हो। अरे कैसा है ना, आज एकदम इजीली विजिबल है कि किसके पीछे क्या है। ये देख वन मिलियन वाला तो यहाँ पे खड़ा है मतलब वन मिलियन वाले का ये वाला डोर है। तो ये तो आज पता चल रहा है, इसलिए मैं सबसे पहले जाऊँगा। अरे ऐसा है क्या? तो सबसे पहले मैं जाऊँगा। Let's go hello hello अरे गेट खोलो भाई। अरे अरे एक मिनट, ये क्या हो गया भाई? हेलो कौन है भाई तुम?
मैं हूँ वन डॉलर Ice Titan.
अरे मैं तो वन मिलियन वाले के पास आ रहा था भाई, यहाँ कैसे पहुँच गया? बाप रे भाई वन डॉलर में बहुत बड़ा है भाई तू।
और ज़ीरो डॉलर में बड़ा छोटा है भाई तू।
अरे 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 यार, ये तो ये भी मेरी बेइज्जती कर रहा है। सब मेरी बेइज्जती करते हैं गाइस।
ओके अगला मैं जाऊँगा लेट्स गो अरे हेलो जी आप कौन है?
मैं हूँ वन हंड्रेड डॉलर वाला Ice Titan.
लेकिन आपका मुँह देखकर लग रहा है आप बहुत दिनों से प्रेशर में हो और बड़ा गुस्सा भी आ रहा है और लगता है आप ब्रश भी रोज नहीं करते हो।
वाह तुमने बिल्कुल सही कहा। मैं बहुत दिनों से प्रेशर में हूँ। प्रेशर निकल ही नहीं रहा है। इसलिए मैं अभी भी प्रेशर लगा रहा हूँ।
अरे बाप रे बाप ये क्या मिल गया मुझे? ये तो दिन भर प्रेशर लगाते रहते हैं कभी इनका प्रेशर मेरे ऊपर ना निकले।
ओ, मास्टर साइड हो जा अब मैं जाऊँगा। अरे मैं मैं आपका साइड करते करते खुद ही साइड हो गया। अरे भाई जॉब आराम से किया कर।
लेट्स गो हाय आप आप कितने के हैं?
मैं हूँ टेन थाउज़ेंड डॉलर वाला Ice Titan. मैं तुम्हें ठंडा कर दूँगा।
अच्छा अच्छा तुम मुझे ठंडा कर दोगे। कर दो भाई मैं तो कुछ बोल ही नहीं रहा हूँ कर दो। वैसे भी अब बचा क्या है ये मुझे ठंडा कर देगा कहीं मुझे गर्म होने नहीं देगा। अब चॉप ठंडा पड़ गया है। गाइस अगर आप भी चाहते हो कि हमारा चॉप मतलब मैं ठंडा ना ही पड़ूं तो जल्दी से वो सब्सक्राइब बटन को दबाओ उससे मैं फिर से गर्म हो जाऊँगा। तुम मुझे ठंडा करते रहना ARYAN लोग मुझे गर्म करेंगे फिर चलता रहेगा।
मैं हूँ बर्फ़ का पत्थर। मैं एक दिन पूरी दुनिया को बर्फ़ में बदल दूँगा। फिर ये जो दुनिया है ना ये बर्फ़ का गोला बन जाएगी।
हाँ बर्फ़ का गोला बन जाएगी। उसे ना काला खट्टा फ्लेवर का बनवाना ठीक है? और थोड़ा सा ना रेड वाला शरबत भी डलवा देना बर्फ़ का गोला रहेगी ना फिर मैं चाट चाट के खाऊँगा।
है, डॉगी तेरा तेरा दिमाग तेरे सर पे नहीं है क्या?
हाँ, नहीं है। अरे इसे भी सब पता चल गया भाई, सबको कैसे पता चल जाता है कि मेरा दिमाग मेरे घुटने में है? हाँ कौन बताता है तुमको? हाँ गाइस एक दिन मैं अपने दिमाग की सर्जरी करवाऊंगा और मैं उसे वापस अपने सर में लगवाऊंगा। हाँ क्योंकि सर्जरी सर्जरी हमेशा हर चीज को सर में लगाती है। हाँ
Alright guys let's go. Oh my God भाई क्या ये? ओके
हेलो, मैं हूँ one million dollar ice titan.
अरे भाई गाइस ये इतना बड़ा है कि इतनी बड़ी बिल्डिंग में खड़े हैं अपन, ये उस बिल्डिंग से भी बड़ा है। इसका मुंह देखो भाई, इसके लाइक लिटरली इसकी जो नाक है ना उतना बड़ा तो मैं हुई नहीं, मतलब इसकी नाक में एक जो होल है वहां से मैं निकल जाऊंगा।
आ जाओ तुम मेरी गड्डी में बैठो।
ये, ये कैसी गड्डी है यार, अब बैठना तो पड़ेगा ही भाई। अरे एक बात बता भाई मेरे को, ये बोट है या फिर कार है भाई? क्या ये दोनों पे चलती है? अरे बाप रे बाप, इसने बोट को उड़ा दिया भाई। ना तो ये बोट तैर रही है ना तो ये बोट चल रही है। अरे भाई ये तो उड़ रही है। गाइस मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये बहुत अजीब सा लावा गॉड है। अरे वाह,
ओए ज्यादा बकबक मत कर समझा।
अरे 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 ठीक है भाई ठीक है, जैसे भी है तुम्हारी ये जो गाड़ी है बहुत अजीब है भाई, तुमने बोट पे चक्का लगा दिया है।
ओए मैं आइस गॉड हूँ तो मैं कभी भी पिघल जाता हूँ, पिघल के पानी बन जाता हूँ।
चलो आ जाओ, आके मेरी गाड़ी में बैठ जाओ।
अरे बाप रे बाप, ये गाड़ी है या हेलीकॉप्टर?
जो भी है, बच्चे पाँच साल के हों, ज़्यादा पूछो नहीं।
हाँ, अच्छा ठीक है, मैं बैठ तो गया हूँ, क्या ये उड़ती भी है?
बच्चे ये उड़ती भी है और टूटती भी है, इसीलिए सीट बेल्ट पहन लो।
अरे बाप रे बाप, ये क्या चीज़ है? हेलीकॉप्टर सी दिखती है और इसमें चक्के भी है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा है ये उड़ रही है या फिर गिर रही है।
अरे बच्चे ये समझने लायक चीज़ नहीं है, ये है Ice Titan की गाड़ियाँ। अभी थोड़ी देर देखो, ये एक ऐसा जादू, एक ऐसा कमाल दिखाएगी ना मेरी गाड़ी कि ऐसा कमाल तुम कभी नहीं देखे होगे।
मैंने तो ऐसी गाड़ी ही कभी नहीं देखी है। बाप रे बाप, ये गाड़ी है या हेलीकॉप्टर अभी तक समझ नहीं आ रहा है।
ये है जमीन में चलने वाला हेलीकॉप्टर।
अरे भाई अगर जमीन में चल रहे हैं तो कार लेना था ना, हेलीकॉप्टर क्यों लिया?
अरे हाँ, बात तो तुम्हारी सही है, ये चीज मुझे पहले सोच लेनी चाहिए थी। आ, मुझे प्रेशर आ रहा है।
चलो आ जाओ, अब मेरे साथ बैठो।
ओ, लेकिन मैं बैठूं कहाँ जरा, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, अगर कुछ है तो बताओ भाई।
तुम्हें कुछ नहीं दिख रहा है? अभी एक मिनट रुको, अभी दिखाई देगा। आ जाओ।
ओ, अरे बाप रे बाप, ये क्या आ गया भाई? ये तो शिप है, अब इस शिप को रोड में कैसे चलाओगे? पानी तो खत्म हो गया है।
आगे आगे देखो होता है क्या है।
ओ, अरे बाप रे बाप, ये क्या है भाई? ये ये शिप है कि ये उड़ने वाला कोई उड़ने वाला शिप है क्या ये?
इस शिप में है जादुई पावर, इसमें Ice Titan चलते हैं।
अरे बाप रे बाप, भाई इतना बड़ा शिप का जरूरत क्या था भाई, तुम अकेले तो हो छोटे से।
तुम्हें क्या पता, मैं पानी में जाके जम जाता हूँ और बहुत बड़ा हो जाता हूँ।
पर ये बहुत स्लो नहीं चलता है, पानी में जब तक तुम पहुंचोगे तब तक पानी सूख जाएगा भाई।
अरे बाप रे बाप, इसकी तो स्पीड बढ़ा दी भाई तुमने, तो ये कोई स्लो नहीं है, बहुत तेज है भाई।
लेकिन मेरे दिमाग में एक सवाल था कि क्या भाई तुमको आइस की ज़रूरत पड़ती होगी किसी कोल्ड ड्रिंक में या फिर किसी भी शरबत में? तो तुम लोग क्या करते हो भाई अपना आइस को तोड़ के उसी शरबत में डाल के पी लेते होगे, है ना?
पागल है क्या तू? हाँ पागल है क्या? बता, पागल है क्या?
ओ, मैं पागल तो नहीं हूँ भाई, पागल क्यों होऊँगा? अरे बाप रे बाप, अब तुम क्या करोगे इस शिप का?
सबसे पहले तो तुझ जैसे पागल को नीचे फेंकूँगा।
ऑल राइट गाइस अब तो अपनी बारी है, देखते हैं ये क्या दिखाता है। मतलब ये कैसे ट्रेवल करता होगा। ओ भाई हेलो अब अपनी चांस आ गई है। अरे सो गया है क्या? All right okay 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 what भाई ये क्या है? ओ my God ये बंदा ऐसे ट्रेवल करता है। I mean what guys अब आप लोगों को समझ आया ये कैसे ट्रेवल करता है? ये इतनी बड़ी बिल्डिंग पे कर रहा है भाई। ऑल राइट ये खुद भी अंदर आ चुका है। अब देखना ये होगा कि भाई ये बिल्डिंग चलती है। भाई मतलब मैं यकीन नहीं कर पा रहा हूँ कि ये इतनी बड़ी बिल्डिंग पे ट्रैवल कर रहा है। ओह my God guys आप अच्छे से देखो कि ये पूरी की पूरी बिल्डिंग आगे चल रही है। मतलब सही है भाई। अब देखते हैं गाइस कि ये मेरे को कहाँ लेकर जाता है, ऐसा क्या करता है जिससे कि मैं मजा आए, खुश होए। क्योंकि अगर इतनी बड़ी बिल्डिंग पे ट्रैवल करो ना भाई तो कहीं रुकने की जरूरत ही नहीं है, इसी बिल्डिंग में सारा कुछ होगा। अरे चलो भाई वन डॉलर वाले Ice Titan, मुझे अपनी शक्तियां दिखा भाई।
ठीक है, तुम्हें शक्तियाँ देखना है, मैं दिखाता हूँ। क्या तुम तैयार हो?
अरे हाँ भाई हाँ।
ये लो।
अरे ये क्या हुआ?
ये निपट गया, अब मैं इसे फिर से ज़िंदा करूँगा। ओए ज़िंदा हो।
अरे भाई इधर इधर मजाक चल रहा है क्या भाई? तूने मुझे मार दिया था। हम्म।
कैसी लगी मेरी शक्तियाँ? मैं तुझे मार के फिर से ज़िंदा कर दिया। कैसी लगी शक्तियाँ?
अरे भाई शक्तियां तो बढ़िया है, लेकिन बहुत डर गया था मैं, ऐसा मत किया कर यार।
और शक्तियाँ हैं, अभी दिखाता हूँ, ये देखो।
अरे बाप रे बाप भाई, एक डॉलर में थोड़ी ज्यादा ही शक्तियां हैं तेरे पास। मैं खुश हो गया भाई, मुझे जान दे, मुझे बख्श दे भाई, मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ।
अरे वाह, खुश हो गया, ठीक है।
चलो हंड्रेड डॉलर वाले Ice Titan, जरा तुम भी तो दिखाओ। बाप रे बाप, तुम तो बहुत ठंडे हो, तुम्हारे पास क्या शक्ति है? जरा हम भी तो देखें आखिर सौ डॉलर में क्या क्या मिलता है।
ठीक है, मैं दिखाऊँगा, लेकिन मेरे को प्रेशर आ रहा है।
तो अब अपना प्रेशर इसी पे निकाल दो।
ठीक है, प्रेशर।
हम्म, क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, तुम तो कुछ कर ही नहीं सकते हो। ही ही ही, अरे बाप रे बाप, तुम तो बहुत कुछ कर सकते हो, मुझे माफ करो।
अरे ये क्या हुआ? ये तो मर गया, अब इसे ज़िंदा करना पड़ेगा। अगर अभी मैं ज़िंदा नहीं कर पाता तो ये हमेशा के लिए गायब हो जाता।
अरे वाह, तुमने मुझे जिंदा कर दिया, thank you thank you.
अरे तुम्हें खुश किए बिना तुम्हें मरने कैसे दूंगा? मैं तुम्हें खुश करके ही मरने दूंगा।
मुझे मरने ही मत देना।
ठीक है।
अरे वाह, और क्या शक्ति है तुम्हारे पास, जरा दिखाना तो।
ये देखो, मैंने इतनी गाड़ियां तबाह की, अब मैं बहुत सारी गाड़ियां लेकर आऊंगा। गाड़ियां आ जाओ।
अरे बाप रे बाप, ये कैसे हो रहा है? तुम गाड़ियाँ कैसे ला रहे हो भाई? ये तो बहुत अद्भुत है।
ऐसे में तो तुम्हें अपना शोरूम खोल लेना चाहिए, क्योंकि अगर तुम इतनी सारी गाड़ियाँ ला सकते हो तो अगर तुम्हारे पास खुद का शोरूम होगा तो कितना बढ़िया होगा। अरे वाह, ये तो मस्त मस्त गाड़ियाँ है भाई, क्या शक्ति है। I am very much impress, मैं खुश हो गया हूँ। बस बस बस, मैं खुश हूँ भाई, मुझे छोड़ दे, मुझे छोड़ दे, मेरा पीछा छोड़ दे।
ठीक है, खुश है तो छोड़ देता हूँ।
हाँ, तो टेन थाउज़ेंड डॉलर के बर्फीले पत्थर, चलो भाई अपना थोड़ा कमाल दिखा, हम भी तो थोड़ा खुश हैं। गाइस मुझे तो लगता है इस बर्फीले पत्थर के पास कुछ ज़्यादा एनर्जी है नहीं, ज़्यादा ताकत है नहीं, और बस ये रोल मारता रहता है। अरे अपनी शक्ति से दिखा भाई।
तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है, गलत है ये।
अरे भाई यकीन दिलाना है तो शक्ति दिखा, शक्ति।
ठीक है, अब देखो मैं दूसरे डायमेंशन से कुछ करने वाला हूँ।
अरे बाप रे, ये क्या? अरे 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 भाई ये क्या था भाई, ये आखिर तुमने कैसे कर दिया?
ये कुछ भी नहीं है। अब मैं तुम्हें एक ऐसा नमूना दिखाता हूँ जिसको देख के तुम बहुत ज़्यादा डरोगे।
हाँ, लेकिन इसको देख के तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं डरा।
अब तुम बहुत ज़्यादा डरने वाले हो।
हाँ, ऐसा क्या दिखाएगा भाई ये?
तुम देखते रहो, मैं कुछ ऐसा ही करूँगा।
हाँ ठीक है भाई, तुम्हें जो करना है तुम करो। हाँ गाइस देखते हैं आखिर ये ऐसा क्या कर... अरे बाप रे, ये क्या है भाई? तो तुमने सब कुछ को उड़ा कैसे दिया भाई? ये कैसा चमत्कार है? अरे भाई साहब, गाइस इसके पास तो बहुत शक्तियाँ हैं। अरे भाई तुम अभी खुले में ना जाओ, तुम तो बाकी लोगों का जीना मुश्किल कर दोगे। अरे बाप रे बाप, लगता है मैंने इसे गुस्सा दिला दिया, मुझे इसे गुस्सा ना ही दिलाना था, लेकिन मजा तो आ रहा है। और क्या शक्तियाँ है जरा वो भी दिखाओ।
ठीक है, तुम्हारा मन नहीं भरा, दिखाता हूँ। ये देखो, मेरे पास है ये। अगर तुम इसे देखते हो तो तुम भी पागल हो जाओगे।
हाँ, लेकिन मुझे तो पागल होना ही नहीं है। अरे बाप रे बाप, इसके पास तो कुछ ज्यादा ही शक्ति है भैया। तुम पत्थर दानव नहीं हो, तुम सच के Ice Titan हो।
एक मिनट रुको, एक सबसे अद्भुत शक्ति है, ये देखो।
अरे ये क्या, तुमने उसे भी डॉगी बना दिया? ये कैसे कर सकते हो भाई तुम किसी को भी इंसान से? अरे बाप रे बाप, तुमने किसी को भी जानवर बना दिया। हाँ, तो तुम्हारी ये शक्तियों से मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि आखिरकार तुम हमारे प्रजाति के लोगों को ज्यादा बढ़ा रहे हो। बेचारे को सुअर बना दिया भाई, ये कैसा है? मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ।
अच्छा तुम खुश हो, ठीक है।
ऑल राइट मेरे Ice Titan वन मिलियन वाले, अब तुम्हारी बारी है भाई। देखते हैं कि तुम्हारे पास ऐसी कौन सी शक्तियां है, क्योंकि इसका हाथ इतना ठंडा है ना गाइस, अगर मैं जूता नहीं पहना रहता ना तो भाई मैं आइसक्रीम बन गया रहता अभी तक।
मैं अगर शक्ति यूज करता हूँ तो ये पूरा अर्थ पानी में मिल जाएगा। तो मैं अपनी शक्ति यूज करने के बजाय थोड़ी सी तुम्हें दे रहा हूँ, तुम जाके टेस्ट करना, ठीक है? ये लो।
अरे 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 भाई, मैंने तो शक्ति मांगी नहीं। एक minute, wait wait, what? All right, अब शक्ति मिल गई है तो चेक करके, ओ my god, okay okay, O okay okay okay, land हो गई। ओ भाई इतनी शक्तियां हैं, ठीक है, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं कर क्या सकता हूँ भाई। ओ my God, what, ये क्या कर दिया मैंने गाइस, ये तो कुछ ज्यादा ही पावर है। आई I mean mean, ये देखो भाई, ओ my God, क्या पावर से भाई इस पे।
और इसने मुझे बोला था कि मैं तुम्हें थोड़ी सी पावर्स दे रहा हूँ। भाई, ये थोड़ी सी पावर्स है क्या? आई मीन गाइस मैं तो इतनी पावर से ही खुश हूँ। तो अपनी वीडियो में इतना ही था। पसंद आई तो लाइक करो, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करो। अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।